अस्सलाम वालेकुम। बृहन मुंबई महानगर पालिका शिक्षण विभाग ऑनलाइन टीचिंग में मैं Syed Mohammad Hussain आपका इस्तकबाल करता हूँ। बच्चों, आज हम जमात आठवीं मजमून जोग्राफिया सबक नंबर छः ज़मीन का इतलाक़ इस्तेमाल इस सबक के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। सबक नंबर छः ज़मीन का इतलाक़ इस्तेमाल। अमल कीजिए। अपने मकान का खाका बनाइए और इस खाके में दर्ज ज़ैल इंतज़ामात कौन कौन से सिमत में हैं इसकी निशानदेही कीजिए। बावर्ची खाना, गोशा इबादत, गुसल खाना, आंगन, बैठक, नशिस्तगाह, सोने का इंतज़ाम, ख्वाबगाह वगैरह। आइए बच्चों, हम इस खाके की मदद से समझने की कोशिश करते हैं। हमारे सामने एक घर का खाका दिया हुआ है, नक्शा दिया हुआ है, इसको गौर से देखिए। इस खाके में बावर्ची खाना, गुसल खाना, गोशा इबादत, सोने का इंतज़ाम, ख्वाबगाह और बैठक, नशिस्तगाह, आंगन आपको बताया गया है। इसी तरह आप अपने घर का खाका बनाइए, नक्शा बनाइए। अगर हम इन नक्शे को देखें ध्यान से तो आपके समझ में आएगा कि हर चीज़ अपनी सहूलत के मुताबिक बनाई गई है। इस खाके में गुसल खाना, बावर्ची खाना, सोने का कमरा, ख्वाबगाह और बैठक, इबादत गाह, इन तमाम का सही तौर पर तयन किया गया है। ये तमाम चीज़ें हम क्यों करते हैं? जब भी घर बनाया जाता है पहले उसका खाका तैयार किया जाता है, उसके बाद उसका काम शुरू किया जाता है। ये इसलिए होता है क्योंकि हम तमाम चीज़ों को सलीक़ामंदी से करना चाहते हैं। जब हम घर बनाते हैं तो उसमें तमाम चीज़ें सही जगह पर मौजूद हों तो हमको कोई दुश्वारी उठानी नहीं पड़ती। बच्चों, अगर किचन में लगने वाला फ्रिज हमने हॉल में रख दिया तो क्या ये मुनासिब है? नहीं। बावर्ची खाने में लगने वाली सब्ज़ी, तरकारी, मसाले लाने के लिए हमें हमेशा हॉल में जाना पड़ेगा। इसलिए फ्रिज की सही जगह बावर्ची खाना किचन में ही मुनासिब है। ये एक मिसाल है। उसी तरह घर की दीगर अशिया का भी मुनासिब तौर पर रखा होना निहायत ज़रूरी है। अगर हम किसी चीज़ की जगह बदलते हैं तो बार बार उसको जहन में लाने के लिए हमें काफ़ी वक्त दरकार होता है।
आपको ये बात अच्छी तरह ज़हन नशीन हो गई होगी कि हर एक शय कहाँ रखी जाए, इसका तअय्युन पहले ही से कर लिया जाता है। अगर ये पहले से मुतय्यन ना कर लिया जाए तो मकान गैर मुनज़्ज़म लगता है और घर के अंदर चलने फिरने में दुश्वारी होती है। इन इंतज़ामात में अगर रद्दोबदल किया जाए तो कई दिनों तक आपको उलझन रहती है। आपके मकान के लिए दस्तयाब ज़मीन को आप किस तरह मुख्तलिफ़ इंतज़ामात के लिए इस्तेमाल करते हैं। अमल कीजिए। ये सरगर्मी जमात के तमाम तलबा मिलकर कर सकते हैं। अभी हम लोग स्कूल में नहीं हैं तो हम लोग इसको यहाँ पे करके देखेंगे। हमारे पास नौ तख्तियाँ हैं। कारोबारी इलाका, रिहायशी इलाका, इफ्तादा ज़मीन, तफरी, सनतें, नक़ल व हमल, खेत, इदारे, ज़मीन का मखलूत हिस्सा। मंदरजा बाला नामों की तख्तियाँ तैयार कीजिए। ये तख्ती लेकर तलबा का एक दायरे की शक्ल में उनको खड़े करना है। तो बच्चों देखो, अभी हम लोग स्कूल में नहीं है तो हम लोग इसको थोड़ा सा समझने की कोशिश कर रहे हैं। इसके अंदर चंद नाम दिए हैं। ये नाम है दुकान, बाग, बैंक, बर्तनों का कारखाना, स्कूल, बंगला, रिहायशी इमारत, माल, हॉकी का मैदान, सिनेमा घर, दवाखाना, बंदरगाह, बस स्टॉप, हवाई अड्डा, तैराकी का तालाब, बैडमिंटन कोर्ट, महफूज जंगल। ये तमाम चीज़ों को हमको नौ चीज़ों में तकसीम करना है, जैसा हमको अभी बताया जा रहा है यहाँ पे। ये कौन सी चीज़ कहाँ जाके फिट होंगी, बैठ जाएंगी। सबसे पहले हम लोग देखते हैं कारोबारी इलाका। कारोबारी इलाके में इनमें जो चीज़ें शामिल होंगी वो रहेगी दुकान, बैंक और मॉल। रिहायशी इलाके में इमारतें और बंगला शामिल होगा। ज़मीन का मखलूत इस्तेमाल, हॉकी का मैदान, बैडमिंटन कोर्ट, महफूज जंगल। उसके बाद तफरी में आएगी बाग, तैराकी का तालाब और सिनेमा घर। सनतों में बर्तनों का कारखाना। नकलो हमल के ज़राए में आएगा बस स्टॉप, हवाई अड्डा, बंदरगाह।
इदारे में आएगा स्कूल, दवाखाना। आइए समझते हैं ज़मीन का इतलाक़ इस्तेमाल क्या है। जोग्राफियाई वजाहत। इलाक़े की ज़मीन का किया गया इस्तेमाल ज़मीन का इतलाक़ है। ज़मीन का इतलाक़ जोग्राफियाई अवामिल और इंसान के बाहमी अमल की वजह से वजूद में आता है। वक्त के गुज़रने के साथ ज़मीन के इस्तेमाल में तब्दीली होती रहती है। जैसे जैसे इंसानी ज़रूरतों में इजाफ़ा होता गया, वैसे वैसे इंसान के ज़रिए मुख्तलिफ़ असबाब की बिना पर ज़मीन के इस्तेमाल में इजाफ़ा हो गया। मादनियात से भरपूर ज़मीन में कान कुनी की जाती है। ज़रख़ेज़ और हमवार ज़मीन में काश्तकारी की जाती है। ज़मीन की इतलाक़ की किस्में। ज़मीन की इतलाक़ की दो किस्में हैं। पहली देही ज़मीन का इस्तेमाल और दूसरी शहरी ज़मीन का इस्तेमाल। सबसे पहले हम लोग देखते हैं देही ज़मीन का इस्तेमाल। देहात के इलाके में ज़राअत सबसे अहम पेशा है। ज़राअत की तकमीली पेशे भी यही इलाक़ों में पाए जाते हैं। इसके असरात देही बस्तियों के मुकामात में भी नज़र आते हैं। इसलिए ऐसी बस्तियाँ ज़राई इलाक़े और जंगलाती इलाक़ों से मुत्तसिल नज़र आती है, यानी उससे जुड़ी हुई नज़र आती हैं। कानकुनी के इलाक़े से मुंसलिक कानकुनों के मज़दूरों की बस्तियाँ दिखाई देती हैं। जहाँ पर कानकुनी के काम होते हैं उस वहीं पे जो है उसमें काम करने वाले मज़दूर रहा करते हैं। उसी तरह साहिल से मुत्तसिल कोली लोगों की बस्तियाँ वहीं होती हैं। अगर हम मुंबई में माहिम के इलाक़े में जाएंगे तो हमको वहाँ पे कोली की बस्तियाँ मिल जाएंगी। देही इलाक़ों में ज़मीन ज़्यादा दस्तयाब होती है और आबादी भी कम होती है, इसलिए आबादी का गुंजानपन कम होता है। देही इलाक़ों में रिहायशी इलाक़े वसत में कम होते हैं। देही इलाक़ों में ज़मीन के इस्तेमाल की दर्जाबंदी दर्ज ज़ैल तरीक़े से की जाती है। सबसे पहले आता है ज़राई ज़मीन। ज़राई ज़मीन आम तौर पर ज़राई काश्त इलाक़ा, ये इलाक़ा ज़्यादातर निजी अफराद की मिल्कियत होता है, यानी किसान इसका मालिक होता है। ज़मीन की मिल्कियत का हक़ और ज़राअत की अक़साम की बुनियाद पर ज़राई ज़मीन की मज़ीद दर्ज ज़ैल दर्जाबंदी होती है। ज़राई ज़मीन अमली तौर पर ज़ेर काश्त इलाक़ा है। ज़ेर काश्त यानी जहाँ पर फसल उगाई जाती है। ये इलाक़ा ज़्यादातर निजी अफराद की मिल्कियत होता है, यानी किसान या तो ख़ुद मालिक होता है उसका। ज़मीन की मिल्कियत का हक़ और ज़राअत की अक़साम की बुनियाद पर ज़राई ज़मीन की मज़ीद दर्ज ज़ैल दर्जाबंदी की जाती है।
पहली अफ्तादा ज़मीन, दूसरी जंगलाती ज़मीन, तीसरी चरागाह। सबसे पहले देखते हैं अफ्तादा ज़मीन यानी क्या। ऐसी ज़राई ज़मीन यानी ऐसी ज़राअत वाली ज़मीन जिस पर ज़राअत आर्जी तौर पर रोक दी गई है, इफ्तादा ज़मीन कहलाती है। किसान ज़मीन की ज़रख़ेज़ी को बढ़ाने के लिए ज़राई ज़मीन के कुछ हिस्से पर एक दो हंगाम ज़राअत नहीं करता, इस ज़मीन को इफ्तादा ज़मीन कहते हैं। यानी एक दो फसल वो उस ज़मीन पे नहीं उगाएगा, जिसकी वजह से क्या होगा, वो ज़मीन खाली पड़े रहेगी। ऐसा क्यों करता है वो? क्योंकि जो ज़मीन के अंदर की जो कस है, उसकी जो ज़रख़ेज़ी है वो वापस आ जाए, बढ़ जाए, इसलिए उसको छोड़ा जाता है। दूसरा नंबर आता है जंगलाती ज़मीन का। जंगलाती ज़मीन हदबंदी किया गया जंगलाती इलाका भी देही ज़मीन के इस्तेमाल की एक किस्म है। इस इलाके में लकड़ियाँ, गोंद, घास फूस वगैरह जंगलाती पैदावार हासिल होती है। ऐसी जंगलाती इलाकों को ख़ास तौर पर बड़े बड़े दरख्त, झाड़ियाँ, दीगर नबातात, बेलें, घास फूस वगैरह होती हैं। इससे इंसान क्या होता है, फ़ायदा उठाता है। लकड़ियाँ हमारे फ़ायदे की चीज़ होती हैं, फर्नीचर वगैरह बनाए जाते हैं उससे। गोंद बहुत फ़ायदे की चीज़ होती है और जानवरों के लिए जो घास फूस इस्तेमाल होता है वो तमाम इन जंगलों से आता है। उसके अलावा जो दरख्त हैं, झाड़ियाँ हैं, अलग अलग तरह की बेलें हैं, जड़ी बूटियाँ हैं, ये तमाम चीज़ें यहाँ से हासिल की जाती हैं। अगला है चरागाह। गांव की पंचायत की मिल्कियत की ज़मीन या सरकारी मिल्कियत की ज़मीन को बतौर चरागाह इस्तेमाल किया जाता है। गांव में जो पंचायत होती है उन सब की मिला के कुछ ज़मीन होती है जहां पर सारे गांव के मवेशी, भेड़, बकरियां, भैंसें, गायें, बैल, ये जितने जानवर हैं सब क्या करेंगे, वहाँ जाकर घास चरेंगे। ऐसी ज़मीन पंचायत क्या करती है, उसको मुकर्रर करके रखती है या वो सरकारी मिल्कियत की होती है, सरकार की होती है। ये ज़मीन पूरे गांव की मिल्कियत होती है। बहुत कम ज़मीन किसी अफराद की ज़ाती मिल्कियत होती है। शहरी ज़मीन का इस्तेमाल।
बीसवीं सदी ईस्वी में शहरी बस्तियों में खूब इजाफ़ा हुआ। शहरी इलाके में मुख्तलिफ़ कामों के लिए ज़मीन का इस्तेमाल किया जाता है। ज़मीन का ज़्यादा से ज़्यादा मुतबादिल इस्तेमाल करना ज़रूरी होता है। शहरी इलाकों में आबादी का तनासुब से ज़मीन महदूद होती है, इसलिए आबादी का गुंजानपन ज़्यादा होता है, बहुत ज़्यादा आबादी हो जाती है। शहरी बस्तियों में ज़मीन के इस्तेमाल की दर्जाबंदी दर्ज ज़ैल तरीक़े से की जा सकती है। कारोबारी इलाक़े, रिहायशी इलाक़े, नक़ल व हमल की सहूलत के इलाक़े, अवामी सहूलियात के इलाक़े, तफरी मुक़ामात, मुश्तरका ज़मीनी इस्तेमाल का इलाक़ा। हमारी रियासत महाराष्ट्र में भी कारोबारी इलाक़े के लिए हर ज़िले में कारोबार का कुछ इलाक़ा महफूज रखा जाता है, उसके लिए कुछ अलग से ज़मीन रखी जाती है जिसको हम एम आई डी सी कहते हैं। कारोबारी इलाक़ा, शहर का कुछ इलाक़ा सिर्फ़ कारोबार के लिए इस्तेमाल होता है। इस इलाक़े में दुकानें, बैंक, दफातर बड़ी तादाद में होते हैं। मरकज़ी तिजारती इलाक़ा की इस्लाहात इसी वजह से पाई जाती है। मसलन मुंबई में फोर्ट या बी के सी इलाक़ा, कुरला बांद्रा कॉम्प्लेक्स। रिहायशी इलाक़ा, यहाँ ज़मीन का इस्तेमाल रिहाइश के लिए किया जाता है। इस इलाक़े में घर, इमारत शामिल होती हैं। इंसानी बस्तियाँ ज़्यादा होने की वजह से शहरी इलाक़ों में ज़मीन का इस्तेमाल वसी व अरीज़ होता है। रिहायशी इलाक़ा यानी ऐसा इलाक़ा जहाँ पर लोग रहते हैं उसको कहेंगे रिहायशी इलाक़ा। इंसानी बस्तियाँ होती हैं, शहरी इलाक़े में ज़मीन का इस्तेमाल बड़े पैमाने पर होता है। नक़ल व हमल की सहूलियात के इलाक़े, शहरी इलाक़े में लोगों की आमद रफ्त, माल व असबाब के नक़ल व हमल का इंतज़ाम बड़ी अहमियत का हामिल है। एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए लोग जो जिसको हम बोलेंगे ट्रांसपोर्ट, माल असबाब, नक़ल हमल का इंतज़ाम बहुत अहमियत रखता है। इसी तरह का इंतज़ाम करने के लिए शहर में मखसूस किस्म की यूनिट बनाए जाते हैं। अलग अलग तरह की यूनिट बनते हैं। जैसे मिसाल के तौर पर अवामी बस, जैसे हम लोग देखते हैं मुंबई में बी एस टी है, क्या करती है ये हमारी सहूलियत के लिए है। एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए हम लोग जो है रिक्शों का भी इस्तेमाल करते हैं, लेकिन अगर कोई अकेला जाएगा तो वो हमको महंगा हो जाता है। ऐसे वक्त में जो है अवामी बसों की खिदमत हम लेते हैं, बसों का इस्तेमाल होता है। उसी तरह महाराष्ट्र के अलग अलग ज़िलों में बसें चलती हैं, अलग अलग जो है ट्रांसपोर्ट चलते हैं। रेल के रास्ते हम लोग एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए रेलों का इस्तेमाल करते हैं, मेट्रो का इस्तेमाल करते हैं, मोनो रेल का इस्तेमाल करते हैं, सफ़र गाड़ियाँ वगैरह का इस्तेमाल हम तमाम करते हैं। इसके अलावा शहरी इलाकों में ज़ाती गाड़ियों की भी तादाद बहुत ज़्यादा होती है। हम देखेंगे, अगर हम रास्ते से चलते हुए देखते हैं तो अक्सर हम लोग को ट्रैफिक मिल जाता है। क्यों होता है ट्रैफिक? इसकी वजह जो है कि जो ज़ाती गाड़ियाँ हैं, यानी जो प्राइवेट गाड़ी होती है उसको हम कहेंगे ज़ाती गाड़ी, तो ये इनकी तादाद क्या होती है, दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, इसलिए जो है ट्रैफिक वगैरह हो जाता है। तो ये तमाम चीज़ें नकलो हमल की सहूलियात में शामिल होती हैं। तो इसके लिए क्या चाहिए? सड़कें बड़ी होनी चाहिए। इसलिए शहरों में सड़कें, रेलवे स्टेशन, पेट्रोल पंप, हवाई अड्डे, गाड़ियों की मरम्मत के मराकज़, इन तमाम की अशद ज़रूरत, बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। ये तमाम इंतज़ामात नकलो हमल के शोबे में शामिल हैं। अवामी सहूलियात के इलाक़े। आबादी की मुख्तलिफ़ ज़रूरियात के लिए कुछ इंतख़ाबी इंतज़ामात मुकामी हुकूमतें, इदारे, रियासती या मरकज़ी हुकूमत करती है। इन सहूलियात के लिए इस्तेमाल करदा इलाक़े इस ज़ुमरे में आता है। मसलन अस्पताल, डाक खाना, police station, police ground, school, college, university वगैरह। ये इलाक़े शहरी ज़मीन के इस्तेमाल में अहमियत रखते हैं। बढ़ती हुई आबादी का तनासुब इनकी सहूलत के सबब कम हो जाता है। अगला देखते हैं तफरी मुकामात। शहरों में लोगों की तफरी के लिए कुछ इलाक़े मुख्तस रखे जाते हैं, महफूज रखे जाते हैं, रिज़र्व रखे जाते हैं। ऐसे इलाक़े का इस्तेमाल ख़ास तौर पर खेल कूद के मैदान, बागात, तैराकी के तालाब यानी स्विमिंग पूल, सिनेमा घर वगैरह के लिए किया जाता है। बच्चों देखिए, अक्सर जो शहरों में सबसे बड़ा प्रॉब्लम होता है बच्चों को खेल कूद का। हम लोग जब स्कूल में आते हैं तो हमको स्कूल में ग्राउंड वगैरह मिल जाता है, लेकिन जब हमारे घर जाते हैं या हम हमारी चाल में जाते हैं या हम हमारी बिल्डिंग में जाते हैं तो ऐसी जगह पर आपको बहुत कम ऐसे मौके मिलते हैं जहाँ पर आपको खेल कूद के सामान मुहैया हों या प्ले ग्राउंड वगैरह मिले। इसलिए ये तमाम मुकामात को रिज़र्व रखा जाता है। मुश्तरका ज़मीनी इस्तेमाल के इलाक़े।
कभी कभी ऊपर ज़िक्र की गई तमाम तर सहूलियात और इंतज़ामात किसी एक इलाके में नज़र आते हैं। ज़मीन की इस तरह के इस्तेमाल को मुश्तरका इस्तेमाल का इलाका कहते हैं। मसलन रिहायशी इलाके और तफरीही इलाके। मुश्तरका यानी कॉमन, जो दोनों तरफ से होता है, जैसा रिहायशी इलाका भी है और तफरी इलाका है, दोनों आ गए उसके अंदर। नक्शे में ऐसे इलाकों को ज़ाहिर करने के लिए मखसूस रंगों का इस्तेमाल किया जाता है। मसलन लाल रंग रिहायशी इलाका, नीला रंग कारोबारी इलाका, पीला रंग ज़राई इलाका, हरा रंग जंगलाती इलाका। इसके बारे में हम लोग तफसीली मालूमात बाद में हासिल करेंगे। नक्शों का याद रखना है, कलर अलग अलग किस्म के दिए होते हैं, उस हिसाब से हम फ़ौरन नक्शे के अंदर बता सकते हैं कि इलाका कौन सी किस्म में आता है। उम्मीद है बच्चों आपको पढ़ाया हुआ सबक समझ में आया होगा। हम इयादे के लिए चंद सवालात दे रहे हैं। हमने इस सबक में क्या क्या पढ़ा है इसका थोड़ा सा इयादा हम फ़ौरन कर लेते हैं।
इयादा, ज़मीन का इतलाक़ इस्तेमाल से क्या मुराद है? किसी इलाके से मखसूस ज़रूरियात की तकमील के लिए ज़मीन का इस्तेमाल करना ज़मीन का इतलाक़ कहलाता है। अफ्तादा ज़मीन से क्या मुराद है? जिस ज़ेर ज़मीन पर मुकर्रर अरसे के लिए ज़राअत रोक दी गई हो उसे अफ्तादा ज़मीन कहते हैं। कारोबारी इलाके से क्या मुराद है? शहरी ज़मीन का जो हिस्सा सिर्फ़ कारोबारी कामों के लिए इस्तेमाल किया जाता है इसे ज़मीन या इलाके को कारोबारी इलाका कहते हैं। उम्मीद है बच्चों ये सबक आपके समझ में आ गया होगा। इसके सेकंड पार्ट के साथ हम बहुत जल्द हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज़।